हो सके तो, हालांकि आपसे उम्मीद नहीं है क्योंकि आपकी पूरी जमात अशरफ अली थानवी की इस्लाह नहीं कर सकी, गंगोही की इस्लाह नहीं कर सकी, तो आप आज के मौजूदा इनकी क्या इस्लाह करेंगे। वो है मौलाना Tareek Jameel साहब, पाकिस्तान में Tableegi Jamat के इस वक्त सबसे बड़े अल्लामा हैं, Tableegi Jamat के सरबराह। उन्होंने दुआ की इज्तिमा में, उसकी ऑडियो मुझे हासिल हुई और नेट पे डली हुई है, हाथ कंगन को आरसी नहीं, कोई मैंने कहीं से लाया नहीं, बनाया नहीं, नेट पर आप जाइए, इनकी वेबसाइट सर्च कीजिए Tableegi Jamat की, खुद आपको ऑडियो मिल जाएगा। मैंने सिर्फ ये किया है, इसमें उनकी ऑडियो के साथ उर्दू की स्क्रिप्ट भी लिख दी ताकि आवाज़ समझने में कहीं अगर कमी पेशी आए तो आप इबारत भी पढ़ ले कि दुआ कैसे कर रहे हैं अल्लाह की बारगाह में और अल्लाह इनके नज़दीक अल्लाह का मकाम क्या है। आइए Tareek Jameel जो अभी जिंदा है और Tableegi Jamat के सरबराह और आला है और सबसे बड़े अल्लामा है, इज्तिमा में दुआ कैसे हो रही है जरा सुनिए।
अल्लाह हम तुझे कैसे सुनाएं कि तू हमारी सुन ले, हम तुझे कैसे तेरे सामने फरियाद करें कि तू हमारी मान ले। ए बादशाहों के बादशाह, अब सुन ले, हम थके पड़े हैं, हम शिकस्त खुर्दा हुए पड़े हैं। अभी तक अगर तूने फैसला नहीं किया,
आवाज़ थोड़ी भरी हुई थी, मैं पढ़ देता हूँ एक बार, स्क्रिप्ट लिखी हुई है और क्लियर जब कंप्यूटर पे आप सुनेंगे तो बहुत क्लियर आवाज़ आएंगी क्योंकि यहाँ स्पीकर से गूंज रही है। Tareek Jameel साहब दुआ करते हुए कहते हैं, या अल्लाह हम तुझे कैसे सुनाएं कि तू हमारी सुन ले, हम तुझे कैसे तेरे सामने फरियाद करे कि तू हमारी मान ले। ऐ बादशाहों के बादशाह अब सुन ले, हम थके पड़े हैं, हम शिकस्त खुर्दा हुए पड़े हैं।
अल्लाह हम तुझे कैसे सुनाएं कि तू हमारी सुन ले, हम तुझे कैसे तेरे सामने फरियाद करें कि तू हमारी मान ले। ए बादशाहों के बादशाह, अब सुन ले, हम थके पड़े हैं, हम शिकस्त खुर्दा हुए पड़े हैं।
अभी तक अगर तूने फैसला नहीं किया तो इतने बड़े मजमे के उठे हाथ रद ना फरमा, और अब ये ऐलान कर दे कि मैं आ रहा हूं, तू कह दे मैं आ रहा हूं। मैं मिनवान जुमले पढ़ रहा हूं। फरिश्तों को उतार दे, लश्करों को उतार दे, जिब्रील को भेज दे, मिकाइल को भेज दे, इसराफील को भेज दे, आज के फिरौनों को पकड़।
अभी तक अगर तूने फैसला नहीं किया तो इतने बड़े मजमे की उठे हाथ रदना फरमा और अभी ऐलान कर दे कि मैं आ रहा हूँ। तो कह दे मैं आ रहा हूँ, फरिश्तों को उतार दे, लश्करों को उतार दे, जिब्रील को भेज दे, मिकाईल को भेज दे, इसराफील को भेज दे, आज के फिरौनों को पकड़।
या अल्लाह मिस्र का फिरौन सिर्फ सत्तर हजार बच्चों का कातिल था, तू आजा बड़ी देर हो गई है, तू आजा बड़ी देर हो गई है। अब अल्लाह के लिए देर भी है और वो आएगा जमील साहब के बाद। कहाँ चलना है बोलिए?
माज़ अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तुझे तेरी इज्जतों का वास्ता, हम तुझे बुलाने आए हैं। बच्चा मार खा के अम्मा को बुलाने जाता है, हम भी पिट के तुझे बुलाने आए हैं। अब ये पीटा जरूर सुन्नियों नहीं होगा, तो ये पिट के बुलाने आए हैं। और अहमद रजा ने तो ऐसा पीटा, ये रजा के नेजे की मार है कि अदू के सीने में गार है, किसे चारा जुई का वार है, ये वार वार के पार है, ये रजा का मार की मार है। तो अब कहते हैं पिट के तुझे बुलाने आए हैं, आजा आजा ना, तू आजा ना मेरे मौला, तू आजा मेरे मौला, हमारी जग हसाई बड़ी हो गई, अब तो आ जाना या अल्लाह, अब तो तेरी खुदाई पे हाथ डाल रहे हैं, वो कह रहे हैं हम खुदा है, तू आके इन्हें दिखा दे,
या अल्लाह, मिस्र का फिरौन सिर्फ सत्तर हजार बच्चों का कातिल था, तो आजा बड़ी देर हो गई है, तो आजा बड़ी देर हो गई है, तुझे तेरी इज्जतों का वास्ता, हम तुझे बुलाने आए हैं। बच्चा मार खा के अब्बा को बुलाने जाता है, हम भी पिट के तुझे बुलाने आए हैं, आजा आजा ना, तो आ जाना मेरे मौला, तो आ जाना मेरे मौला, हमारी जग हंसाई बड़ी हो गई, अब तो आ ना या अल्लाह, अब तो तेरी खुदाई पे हाथ डाल रहे हैं, वो कह रहे हैं हम खुदा हैं, तू आके उन्हें दिखा दे।
या अल्लाह आजा आजा, हमारी जिद मान ले। अब ये जुमले सुनिए, कुफरिया जुमले, सरातन कुफर है, ये सरी कुफर है। तू हमारे सामने होता हम तेरे पांव पकड़ लेते, माज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, हम तुझसे चिमट जाते, हम जिद करते, हम रोते धोते, हम लोटपोट होते तेरे आगे पीछे, यानी अल्लाह के लिए आगे पीछे भी है माज़ अल्लाह। या अल्लाह हम शोर मचाते, अब भी हम अपने ईमान के तसव्वुर में तेरे ही कदमों में गिरे पड़े हैं, तेरा ही तेरा ही दामन थाम रहे हैं, हमें अपनी झोली में छुपा ले, और तू दरवाजे ना खोले तो तेरे ये बंदे अब कहाँ जाएंगे, ये धुतकारे हुए अब कहाँ जाएं। या अल्लाह ऐ माओं से ज्यादा प्यार करने वाले, आना हमारे जख्मों पे मरहम रख दे।
कि अल्लाह आजा आजा हमारी जिद मान ले, तो हमारे सामने होता हम तेरे पांव पकड़ लेते, हम तुझसे चिमट जाते, हम जिद करते, हम रोते धोते, हम लोट पोट होते तेरे आगे पीछे, या अल्लाह हम शोर मचाते। अब भी हम अपने ईमान के तज़व्वुर में तेरे ही कदमों में गिरे पड़े हैं, तेरा ही तेरा ही दामन थाम रहे हैं, हमें अपनी झोली में छुपा ले माँ, और तू दरवाजे न खोले तो तेरे ये बंदे अब कहाँ जाएं, ये धुतकारे हुए अब कहाँ जाएं। अल्लाह ऐ माओ से ज्यादा प्यार करने वाले, आना हमारे जख्मों।
ये इज्तिमा में दुआ हुई, ये अल्लाह के पाँव भी पकड़ने के लिए तैयार है, अल्लाह को बुला भी रहे हैं, आजा आजा। अब तसव्वुर कीजिए, ये दुनिया भर के मुसलमानों को कह रहे हैं मुशरिक मुशरिक मुशरिक, और ख़ुद कितने बड़े शिरक में पड़े हुए हैं। फिर वही इब्ने तफसीर इब्ने कसीर का जुमला सुना दूं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तलवार निकालेगा और क्या करेगा, पड़ोसी को कहेगा मुशरिक मुशरिक। पूछा गया या रसूलुल्लाह कौन शिरक का हकदार होगा, कहने वाला या जिसको कहा जा रहा है? फरमाया जो कह रहा होगा वो खुद शिरक का हकदार होगा। आज वही पोजीशन आ गई है।